कि इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे एस्ती बर्मा का सिंपा हमाणी मोशन का कोस्चन नमबर 18 कोस्चन नमबर 18 दखाँ स्प्रिंग सोन इन फीगर कोस्चन नमर 18 में एक फिगर दिया गया है और इस फिगर को आप ड्रा करेंगे is unstressed when the man starts pulling on the cord यह का spring है इसमें एक मास है यह है और spring constant k है करें spring spring figure is unstressed अभी unstressed है यह मैंने starts pulling on the cord एक आज़ी इसमें खीजना शुरू किया the mass of the block is m mass of the block is m if the man exert a constant force F अगर आपनिस पर a constant force लगाया F constant force लेना लगाया F find the amplitude and the time period of the motion of the block किस्का amplitude और time period बताव amplitude of time period देखिया है जभी force लगाया होगा F तो spring कुछ तो फैला हो मालने के spring फैल गए आपनी natural length से एसनो F लगाने तदार F लगाने कारन F लगाने कारन एक लिए बिरियम में आदेगा संतुलर में तो इधर आप स्प्रिम क्या कर रहा होगा force लगा रहा होगा एधर K X not तो कि बिरियम बोई सेन्में क्या होगा K X not बढ़ाबर F K X not बढ़ाबर एधर यह क्या होगा इसका mean position Okay mean position अब निकाना इसका time period and amplitude time period और amplitude दो time period निकाना और amplitude निकाना time period निकाना की यह simple यह सूचिए कि इसको mean position से हलका सा s डिस्प्लेस कराया mean position से सूचिए इसा अही time period निकाने का तरिका होता है कि जई किसी party में Talent आपका सा s video उसको देखे का इसको consistent फिर अपने तरफ खीच रहा है तो माल ले इसको कि main position से आपने x डिस्प्लेस कराया माल ले इसको कि main position से X डिस्प्लेस कराया जब x डिस्प्लेस कराएगा इधर तो इधर force केतना लगा है के एक्स नौट प्लस एक्स अज़र तो एफ लगता रहे तरह इस्टोरिंग फोर्ष कौन होगा के एक्स नौट प्लस एक्स माइनस एफ अगर इस में पूजिए हो कि आपका मीं पूजिशन से कर हलका साई एक सिधर डिस्प्लेस कराया जाए सुचे ऐसा में पूजिशन से एक किसी पार्टी को हलका साई डिस्प्लेस कराया जाए तरह पर निकाले के तरीका है कि में पूजिशन से इसको हलका साई डिस्प्लेस कराया जिस एक सिंपर प्लेम होता है यहाँ पर क्या होते है, balance में, balance में, mg प्राबर t, जो ऍजा उसको हलका सर्डिस्प्लेस कराते है, फिर निकाते है restoring force, इतरीका है, तो restoring force जो निका लिए गा इसको x हलका सर्डिस्प्लेस करा करके, मान ले जाए, कि आपने हांसे x डिस्प्लेस करा रहा है, हज़ा है तो फूर्ट है तो के एपस नोट पलस एक्स माइनस एफ बराबर में एमें होगा थो के एपस माइनस एफ बराबर में तो M A बराबर K X M ओमेगा स्कॉाइ X बराबर K X ओमेगा बराबर K Y M का रूट T बराबर 2 पाई अंडर रूट M Y K यह आग यह हमारा टाइम दिए T बराबर 2 पाई अंडर रूट M Y K फिर टाइम दिए कमान आप हमको इसमें क्या निकालना है Amplitude हमको इसमें क्यां निकालना है Amplitude इस वागा है टाइम पीजिए 2,5 अंडर रूट M Y K अब इसमें क्या निकालना हैं अमलोग Amplitude तो समयने वला बात यहां है यह यहां इसमान बात मान के बेंद आए talks अगर इस डिस्प्लेस कराया गया है ऐसा कराने वो जिसे कि मैं लेक सिंपल प्रेंड लगया यह अपना इसे चम करते रहता है करते रहता है कि अब कि अब कि इसे चम कर रहा है बताओ टाइम प्रेड क्या है तो कि इसको मैं डिस्प्लेस करा रहा है जिस पूर्मत्यक्रामब्हौो से तो कर रहा है, उसक टाइम देट 2.0 बूमेंज़ तो बूम कर रहा है। देखिंए निकालने का यहां से दिस्पलेस कर मिलादके सिक हैं, कि प्लामद्हों देखिंग अजरा बूमक्ण प्लामज़ 1000 का इस त distort कर रहा है। है कि दो कि समझें हैं दिसमा निकिसी अइस्प्रिंग का है अजा स्बला मारे कि स्थी अइस्प्रिंग का बीच सब्सक्रास है कि य हुज आय breve कि आपच बढ़ा दिया माइला जाकि ऐस्जी तोस्प्रिंग कितना फैलेगा , 4m , Imagine कि यह 20 Nous.त परए मिटर किसी इस स्प्रिंग का स्प्रिंग कॉंस्टे politiques आफ़ी दर का इस ती therm को टॉटेँए का ? 4 पिटर, । माय हтесь जाधिじ 4 पिटर फैलेगा , तब आ स्प्रिंग इधा 80 बिकला का बैलेंस पर आएगा कहने का मतलब है कि स्प्रीम कितना फैलाई एक्सनोट तब जाकर एक एक्सनोट बराबर हुआ है इसका मतलब जब यह ब्लॉक यहां था तब इस पर सिर्फ इधरे फोर्स लग रहा था यहां पर इधर कोई फोर्स भी नहीं लग रहा है स्टर्टिंग में इसके नेच्रल इंट के सैंट इधर कोई फोर्स नहीं लग़ा है जब तक तक यहां से यहां ना चला जाया तब तक की एक्सनोट नहीं हो मतलब इस position के पहले का बात करें कि युला फोला कमजोल होगा केक समय RF Command बतना ही होगा इसके अमतलब ही समझे कि जईसे जईसे इस इस इपाड़ की ब्लॉक यहां से यहां जा रहा था उस दोरां जबिए ब्लॉक यहां से इस तरफ जा रहा था तो विजल टेंट फोर्स तो इधह भी काम कर रहा था, लेकिन यहां पर मैक्सिमम्म फोर्स काम कर रहा है था, यहां पर कितना फोर्स काम कर रहा है, जीरो इस पर, यहां पर कितना फोर्स काम कर रहा है, जीरो, तो यहां पर मैक्सिमम्म फोर्स काम कर रहा है, मैक्सिमम फोर्स यहां तब फोर्स जीरू इसके मतरी क्या है मीम पूजी से लेकिन आपके समझे कि जब किसी बड़ी परा फोर्स लगा रहा है पोर्स यहां से लग रहा है तो f और कितना चला ही x0 f और कितना चला ही x0 तो हमने कितना काम किया f x0 हमने काम किया f x0 f x0 हमने काम किया तो जो काम किया है अस्त्री में कितना इनर्जी जमा हुआ है हाफ k x0 का स्क्वाइर तो f x0 बराबर हाफ k x0 बराबर f k x0 बराबर f f x0 समझेगे हमने काम कितना किया f x0 हमने बल लगाएं और x0 इसको खीजे तो हमने काम किया f x0 इस बल ने जो बल काम किया वो अस्त्रींग को फैलाने में गिया अस्त्रींग को फैलाने में कितना इनर्जी लगा हाफ k x0 का स्क्वाइर हाफ k x स्क्वाइर मतलब f x0 by 2 o मतलब हम काम किये f x0 उसमें से f x0 by 2 अस्त्रींग के अस्त्रींग को खीजने में लग दिया बाकी f x0 by 2 कहां गया समझने माले बात ही जब इस बलॉक को हम यहां से यहां खीजे यहां से ले गए बलॉक को हमने कितना काम किया f x0 इस बलॉक पर हमने काम किया f x0 first into displacement इतना काम हमने किया तो इतना इनर्जी इसमें जमा हुआ लेकिन उसमें तो आधाई ही जमा हुआ ही half k x0 square half k x0 square half k x0 square इस बाकी f x0 by 2 कहां गया कायंटिक इनर्जी में इस यहां के पास अभी कायंटिक इनर्जी भी है अगो पता कि जब कोई पार्ट के रमिंग पोजिसन परता उसके पास maximum velocity होता है इसका मतलग इस समय इसके passing velocity भी है kinetic energy कितना kinetic energy है यहां से पतल जाएगा f x0 by 2 f x0 by 2 इतना potential energy है spring में आ इतना kinetic energy भी बड़ी है तो दूसरा सवाल ही है कि the energy is stored in the spring when the block passes through the equilibrium position and kinetic energy of the block at this position kinetic energy बताएगे और potential energy बताएगे potential energy बताएगे half a f x0 by 2 और kinetic energy भी f x0 by 2 एक क्वेश्चन नमर्ब बी का अंचन है f x0 by 2 और f x0 by 2 क्वेश्चन नमर्ब अच्छा है f square y2 के f square y2 के लिखा हुआ है तो f x0 by 2 f x0 by 2 तो आगे f square y2 के और यह लिखा गया f by 2 x0 by 2 f x0 by 2 क्वेश्चन नमर्ब गया क्वेश्चन नमर्ब गया f square y2 के लिखा हुआ है अभी बराबर omega a f square y2 के का रूट तो omega बराबर kym का रूट क्वेश्चन नमर्ब गया रूट अभी चूट बराबर f square y2 के का रूट दुना तरह बर लूट कर दो तो kym square करते हैं into a square बराबर f square by 2 k तो amplitude बराबर f square by 2 k square f square m by 2 k square का रूट होगा तो बराबर f बटा k और अंडर रूट m by 2 omega a बराबर f square by 2 k half m b square बराबर f square by 2 k तो b बराबर f square b बराबर f square by k यहां बराबर f square by 2 k k तो omega a बराबर f square by 2 k यहां बराबर तो omega कमान k by m कारूट और a बराबर f square by 2 k तो k बराबर f square by 2 k m से m तो a f square by 2 k k कारू बराबर f square by 2 k temperature कमान आएगा f square by 2 k f square by 2 k यहां बराबर f square by 2 k यहां बराबर f d question number 90 यहां इता a a a a a a a a c C and released find the time period of oscillation against the spring C and released C के तरप आपे से खीच दीजे और छोड़ दीजे तो बदाए कि time period कमाएं क्या हो कमाएं लिया है कि इसको हम कितना खीच दिया इधर? X इस ब्लॉक को हम कितना खीच दें? X यहाँ खीच दें X इसको दवा दिया जे जब इस इधर आया इसका मतलबी नीची आया होगा X कॉस्पेटालिस्ट इधर भी भागा होगा X कॉस्पेटालिस्ट इधर X किचने का मतलब तो पार्ट के यहाँ है यहाँ आपिया X इसका मतलब इधर कितना है और इधर कितना है जबकि कोन कितना है? पेटालिस्टी यह पेटालिस्टी मतलब X Y रूट्ट्टू बेराबर X Y रूट्टू जब इसको छोड़ा जाएगा जब इसको छोड़ा जाएगा M मास के ब्लोग को तो एक इधर काम करेगा एक इधर काम करेगा KXYROOT2 और एक इधर काम करेगा KX तो यह एंगे फिर्षते 45 डिग्री तो KXPOSPITALIS एधर निद KXPOSPITALIS इसे अचा था कि इसको तोगते हैं एधर काम किया KXYROOT2 इधर काम किया KXYROOT2 और इधर काम किया KX इसी को तोड़ेते हैं KXYROOT2 कOSPITALIS और KXYROOT2 साइं कितालिस इसको तोड़ेंगे तो फिर से वो KXYROOT2 को तोड़ेंगे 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 आए वो इधर किया KXYROOT2 आए वो इधर KXYROOT2 साइं कितालिस तो यह बाइगे लग क्यान थी और जार वाजाएगा KXYROOT2 आँचे तोड़ेंगे तोड़ेंगे KXKX2KX इस अचा पर 2KX पराबर 2KYM का ROOT ब्राबर ओमेगा T ब्राबर 2P अंदर ROOT MY 2K ही कोश्चे नूमबर 90 कोश्चे नूमबर 20 रेखे अचे करणा रेफीट प्रिवियस एक्सरसाइज इस इस कोच्छा को फिर से रिपीट कीजिए अगर हरेकर स्पिरिंग के भी चेक्ट विश डिजी का इंड लो प्रेट कीजिए शब कर प्रेट कीजिए अगर हरेकर स्पिरिंग एंड विजी प्रेट कीजिए विजी जाओ शुमाले से एतना कीजिए एक्सी ने प्रियस प्रिमा यहां से हाँ जाए तो X खीचे है इसको इवला ब्लग यहां से X दबाए अभी तो है इक विल्यम में इक विल्यम में ही अकी सिने इसको X दबाए जब एक से हाँ दबे लाओ आईसे ही जब यह पॉइंट यहां आएगा X तो यहां चलाएगा X यहां चलाएगा आई X आए चुकी आई को नहीं के डिगरी 60 डिगरी बहुत थोड़ा से X का मान बहुत थोड़ा है इतना थोड़ा कि अगर यहां हम बोलें 60 डिगरी यहां ही बोला जाएगा 60 डिगरी तो यह X तो यह X कोस साथ X कोस साथ बहुत थोड़ा है यह X फैला यह फैलए गा X बहुत छोटा होता है X बहुत छोटे इसे बोलने कि 60 हो यह बास तो मिरी 60 से थोड़ा सा क्या हो जाएगा कम जाएगा और नीचे अगर तो थोड़ा सा और कम जाएगा इह दवाने के बाद, इधर एको लगेगा KX, इधर लगेगा KXY2 और इधर लगेगा KXY, और इक वन माशाधि, इधर KXY2 कोस्टाट, KXY2 कोस्टाट, और KXY2 Sine Tart इसको तोड़ेंगे, तो KXY2 cos Tart और इधर KXY2 Sine Tart इधर क्यों थी? तो KXY, इधर 2 से 2 क्यों थी? KXY2 और KX3 KXY2 बराबर मास इंट एसी दरेशन तो 3k by 2m कागूर पीछ कर तो ओमेगा तो टी गराबर 2pi अंडरू 2m by 3 2pi अंडरू 2m by 3 एकी इस लाबर कि इसी लाबर बढ़रू 2m the springatus is singular on strength in beginning when a man starts pulling the block a man exert a constraint for shift from the block find the amplitude and the frequency of the motion of the block तो सबसे पर दोए के वन है एक टू है एक थी है तो के टू के थी होगा स्टीरीज में आई के वाइए पारलेल में तो में एंसर जो आएगा है सिरिंग आप समझें के एक बलाओ को रहा हुआ क्यां से कितना हुआ है के वाइट पलस एक तू काटेख तू इन तू की रिटा जाटा जैक्ट ना चीरी एक थी बाट रिटां थी बटांटमेट पनाहिक मालो इसको के क्वेश्चा नमर 18 हो गिया क्वेश्चा नमर 18 क्या निकाना find the amplitude and the frequency of the motion of the block temperature कितना है था क्वेश्चा नमर 18 में क्वेश्चा नमर 18 में amplitude कितना है था F by कहीं का यह था F by क्या हो गया था ते का महानी हो था और frequency of the block you can see मतलब time period का उलटा time कितना हो गा कितना है था 2 pi under root m by k by k का मान यहां से पूट करना k का मान भाई k1 equals k3 k2 plus k3 k1, k2, k2, k3 2 pi under root m by k k का मान जो भी यहां साएगा यहां निकाल के पूट करना है यहां पर c by 2 pi under root m by k में के का मान जो पूट करना है यहां question number 18 question number 18 question number 20 qa 3 screen को series parallel करके जोई फर्मूला है question number 22 question number 22 बाईस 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 1, 2, 3, K1, K2, K3, M माज का गलाव टाइम प्रेट निकाना बहुत असान है पहले तो लिख दना कि 1 बटा K ब्राबर, 1 बटा K1 प्लास, 1 बटा K2 प्लास, 1 बटा K3 तो लिख बटा K is equal to लिख दना क1, K2, K3, to K2, K3, plus K1, K3, plus K1, K3 तो K is equal to K1, K2, K3, बटा K1, K2, plus K2, K3, plus K3, K1 अटी बराबर आएगा 2Pi under root M by K क्यांकि तो एक स्पिदिंग ब्लाग सिस्टम हों गया इसका टाइपेट पता है, T बराबर 2Pi under root M by K निकाना था कि प्रोटैन्चिय अनर्जी स्टूरी नीचे स्पिदिंग, एक स्पिरी में कितना प्रोटैन्चिय में जी स्टूरी तो प्रोटैन्चिय अनर्जी बराबर 1 Kx स्वाएगा तो half k x x बरावर half f k x परावर f i x परावर f by k मतलब f square by 2k सब पर बल लेगा mg m square g square by 2k1 m square g square by 2k2 m square g square by 2k3 here f बरावर mg सब पर बल लेगा mg mg सब पर बल लेगा mg m square g square by 2k1 m square g square by 2k2 m square g square by 2k3 question number test is प्रग्ण स्रीं इस पूली दोनेने और लएडर।